हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Advika ForgeTech के चैनल में। जनरली ये पहला मेरा आ, मतलब सेशंस है जो मैं रिकॉर्डिंग करने जा रहा हूँ। इससे पहले मैं काफ़ी मशीनों का वीडियो और इंस्टॉलेशन, कमीशनिंग, इन सब चीज़ों का वीडियो मैं इंस्टॉल करता था जो हमारी कंपनी करती थी। जो नए सब्सक्राइबर हैं मैं उनके लिए बता दूं, Advika ForgeTech एक ऐसी कंपनी है जो forging इंडस्ट्री में इंस्टॉलेशन और कमीशनिंग का काम करती है। या कोई प्रोजेक्ट लगाना हो, कोई प्रोडक्ट डेवलपमेंट करना है, चाहे ओपन डाई हो चाहे क्लोज डाई हो, ये सब जो कि आप मेरे सारे YouTube and website and everything installation, LinkedIn सब पे आप हमारा वीडियो वगैरह देख के चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग बिना देरी के हम लोग ये मतलब जो भी रिकॉर्डिंग है स्टार्ट करते हैं। आखिर forging क्या होती है, forging कितने प्रकार के होते हैं और मशीनरीज क्या यूज़ होती है, आजकल ट्रेंड में कौन सी मशीनें हैं, टेक्नोलॉजी क्या बोल रही है, प्रोडक्शन कैसे होता है, सारा सब कुछ। अगर इन सब चीज़ों के साथ आपको forging में जॉब चाहिए, जहाँ जहाँ नीच संभावनाएं या ज़्यादा प्लांट लग रही हैं जो हमारी कंपनी लगाती है, तो आए दिन electrical maintenance and productions everything में हमारा वो अपडेट हम लोग उसी के अनुसार हम लोग कंपनियों के लिए जिसके लिए हम लोग ये बैठाते हैं, इंडस्ट्री बैठाते हैं, काम करते हैं, उनके तरफ से हम लोग मेन पावर भी खोज के देते हैं। तो ज़रूर से हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और हमारा सारा अपडेट देखते रहें, क्योंकि हम लोग कभी भी कोई भी चीज़ पोस्ट के लिए हम लोग अपडेट करते रहते हैं। रही बात तो आज ये मैं ब्लॉग क्यों कर रहा हूँ, रीज़न क्या है कि आज जो आने वाले यंगस्टर हैं, जो भी कॉलेजेस इंजीनियरिंग करके निकल रहे हैं, लोगों को एक रास्ता, एक वे मिले कि पढ़ाई करने के बाद हम किस रास्ते, किस फील्ड में जॉब करें, क्या-क्या संभावनाएं हैं, ऑटोमोबाइल सेक्टर क्या होती है, इंजीनियरिंग क्या होती है, बहुत सारे सवालों का जवाब होता है। तो कंटेंट आपको बहुत सारे मिलेंगे यूट्यूब पे, बट ये हमारा जो कंटेंट होता है बी प्रैक्टिकल कंटेंट है। हम इंडस्ट्री में चौदह से पंद्रह साल हमने काम भी किया है बड़े-बड़े कंपनियों में, बहुत सारे कंपनी के नाम हैं, सारा चीज़ हम लोग एक एक प्रैक्टिकल करके हम अपने ब्लॉग में आपको दिखाएंगे। उसके लिए आपको कुछ नहीं, छोटा सा काम करना पड़ेगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे साथ टच में रहिए। हर वो चीज़, हर वो लर्निंग आपको इनिशियल स्टेज से मिलेगी जो आपको कोई भी चैनल और कोई भी चीज़ें आपको नहीं मिलती है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गवाए हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आखिर forging होती क्या है, forging कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग और डिटेल्स में इसका जाएंगे।
दोस्तों, forging क्या होती है? आपके सामने पे तीन पिक्चर हमने दिया है। छोटा सा कट कट ब्लैंक है जिसको बोलते हैं, जो रेड पीस है, एक मैनिपुलेटर से पकड़ा हुआ है, और दूसरा पिक्चर में आप देख रहे हैं कुछ प्रोसेस के दौरान उस जॉब के ऊपर कोई फोर्स या अप्लाई हो रही है, ठीक है। और तीसरा में एक डाई दिख रहा है एक आदमी के द्वारा जो अपने टंग से, चिमटे से जिसको जनरली बोलते हैं, उसको जॉब को वो निकाल रहा है, लाइक that. यही है forging में, ये पिक्चर आपको दिख रही है। तो कंटेंट के अनुसार जो भी है, हिंदी में, पूरा शुद्ध हिंदी में मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं। forging एक ऐसा प्रोसेस है दोस्तों, जो भी मटेरियल होता है उसको एक सर्टेन डिग्री तक टेम्परेचर को गर्म किया जाता है। जैसे हॉट forging एक है, तो हॉट forging का जो प्रोडक्ट का जो टेम्परेचर होता है वो 1200 डिग्री, 1250 डिग्री सेल्सियस होता है। उसको वहां तक गर्म किया जाता है। लाइक पहले जमाने में गैस गैस हीटर होती थी, फिर अपग्रेड हुआ ऑयल हीटर हुई, फिर अब जो लेटेस्ट चली हुई इंडक्शन हीटर, ठीक है, उसमें हम लोग गर्म करते हैं। कहाँ तक? 1250 डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है। जब वो रिच हो जाती है, ठीक है, जब वो रिच हो हो जाती है तो हम उस मटेरियल को पकड़कर या जिस हिसाब से जो भी मीडियम है उसको पकड़कर एक forging प्रेस में लाते हैं। forging प्रेस क्या होती है दोस्तों, वो भी मैं बताऊंगा शुरू से, जबकि मैंने आपको वादा किया है कि हम पूरे डिटेल टू डिटेल बताएंगे forging होती क्या है। तो जनरली जब पीस गर्म हो जाता है, कट ब्लैंक जब गर्म हो जाता है सर्टेन डिग्री तक, उसको एक डिजायर डाई या सांचा जो भी बोलिए, एक प्रेस के अंदर में वो लगी होती है, एक हाई फोर्स के द्वारा, ठीक है, हाई फोर्स के द्वारा उसको forging करते हैं, प्रेस करते हैं। एक होता है अपसेटिंग होता है, ब्लॉकर होता है, देन फिनिशर होता है। दोस्तों ये भी मैं बताऊंगा अपसेटिंग क्या होती है, ब्लॉक ब्लॉकर क्या होता है, फिनिशर क्या होता है। फिलहाल forging क्या है इस पे हम लोग कॉन्सेंट्रेट करते हैं। forging क्या है, किसी भी शेप को, किसी भी मटेरियल के शेप को चेंज करने की प्रोसेस को ही forging कहते हैं। मटेरियल उसमें क्या होता है, कंप्रेस होता है, एक डिजायर शेप भी मिल जाती है, ठीक है, तो वांछित आकार में परिवर्तित कर लेते हैं अपने अनुसार। forging की क्रिया जो धातुओं और अन्य पदार्थों को भी अपने इच्छा अनुसार आकार में बदलने के लिए भी किया जाता है।
ठीक है, forging जो होता है बहुत तरह के होते हैं, जैसे रोल forging होता है, स्वैगिंग होता है, ड्रॉप forging होता है, अपसेट forging होता है, प्रेस forging करते हैं, प्रेस में जनरली प्रेस में ही forging हम लोग करते हैं। फिर उसके बाद हैमर होता है, हैमर में forging कर लेते हैं। हैंड forging से आपने देखा होगा दोस्तों, गाँव में जो भी मटेरियल होता है या पुराने जमाने में जो भी तीर या और अनमटेरियल होते थे वो हैंड forging से ही होते थे पुराने जमाने में। बट अभी तो आधुनिक मशीनें आ गई हैं जो इसके जगह लेते हैं। उसमें से जो है पॉपुलर सबसे ज्यादा प्रेस forging, जो हम लोग की बैठाते भी हैं, आप देखे होंगे कि Advika ForgeTech जो है वो forging प्रेस जनरली बैठाती है। forging प्रेस प्रोसेस में क्या करता है, जब भी प्रेस forging का प्रयोग किया जाता है दोस्तों, तो वांछित आकार प्राप्त करने के लिए बार-बार चोट करने के स्थान पर एक ही बार में बल लगाकर प्रेस मशीन द्वारा धातु को डाई में चारों ओर फैला दिया जाता है। ठीक है, यही है forging. तो दोस्तों forging क्या होता है आई होप आप समझ गए होंगे। और आने वाले, एक्चुअली ये मेरा नया वीडियो है, तो हम लोग आने वाले समय और वीडियो में और भी इसको एलिब्रेट करेंगे और विस्तार से आपको बताने की कोशिश करेंगे। फिलहाल और अधिक जानकारी के लिए, जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जो है दबाना ना भूलें, ताकि हम और अपडेट एंड एवरीथिंग आपको हम देते रहें समय समय पर। Thank you दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।